अस्सलाम वालेकुम। इकबाल आपका होस्ट। मैं इससे आपसे कुछ शेयर करना चाहता हूँ कि मैं सुबह Plants में पानी दे रहा था, तो मैंने एक Plants मलेशिया पाम में पानी दिया, फिर एक चाइना पाम में पानी दिया, फिर मैंने मनी plant में पानी दिया। तो मुझे इत्तेफाक में ऐसा रियलाइज़ हुआ कि ये Plants तीनों को देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि ये कोई Plants थोड़े से मुरझा रहे हैं, कोई plant बहुत खुश खुर्रम है, कोई देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं। तो मुझे ऐसा महसूस होने लगा कि यार ये Plants ना हमसे बातें करते हैं। अगर आप Plants या Plants या जो भी आपने घर में किसी भी किस्म के पौधे रखे हुए हैं और आप उनसे रोज़ाना आप उनको पानी देना, उनका ख्याल करना, उनकी दवाइयाँ वक्त पर डालना, तो आप उनके साथ आपका एक रियल लाइफ एक रिलेशंस बन जाता है, क्योंकि वो आपको समझते हैं, आप उनको समझने लगते हैं। तो ये गार्डनिंग एक ऐसा शोबा है, एक बहुत ही खूबसूरत पैशन और दिल लुभाने वाला प्रोफेशन है और इसमें आपको बड़ा मज़ा आता है। यकीन करें अगर आपके पास फारिग टाइम है ना, तो आप गार्डनिंग पे आएँ, पौधों से मोहब्बत करें, नेचर से मोहब्बत करें, छोटे छोटे Plants लगाएं अपने घरों पे, आप देखेंगे आपको बहुत मज़ा आएगा। तो मैं अपने दोस्तों से, अपने अहबाबों से, अपने सब्सक्राइबर्स से, अपने फॉलोवर्स से, अपने तमाम हज़रात से क्या कहते हो, घरों में ना Plants लगाएं, kitchen gardening करें। आप देखेंगे कि आपको ना एक बहुत ही उनसियत शुरू हो जाएगी, मोहब्बत पैदा हो जाएगी। तो मैं अपने दोस्तों से कहूँगा Plants की तरफ आएँ, उनकी खूबसूरती नेचर्स की तरफ आएँ और उनको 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 अगर कहीं उनके साथ कहीं प्रॉब्लम्स आ रही हैं उन Plants के साथ, तो उनकी देखभाल करें, उनकी निगहदाश्त करें, उनका ख्याल करें। जैसे हम अपने बच्चों का ख्याल करते हैं ना, वैसे आप Plants का ख्याल करें। आप देखेंगे कि वो आपके साथ उनका एक रब्त पैदा हो जाएगा। तो लिहाजा पौधों की देखभाल करें, पौधों का ख्याल करें। Thank you. Zam Gardening Solution, happy Zam Solution.